नमस्कार दोस्तों, आज हमने शाम की छोटी मोटी भूख के लिए बनाया है सेवई का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। दोस्तों, ऐसा आपको भी बनाना है तो प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो एंड तक देखिए। मैं रवि कला आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Bindas Swad में स्वागत करती हूँ और चलिए बनाते हैं सेवई का ये नाश्ता। सेवई का ये नाश्ता बनाने के लिए हमने दो कटोरी रोस्टेड सेवई ले ली है। तो इस कटोरी से हमने सेवई ली है, इसी से हम पानी भी डालेंगे। और मार्केट में ये रोस्टेड सेवई सूजी वाली ईजिली मिल जाती है। और अपने सेवई में डालने के लिए हमने थोड़ी सब्जियाँ काट ली हैं। तो इसके लिए हमने ले लिया एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक काट करके, आधा इंच अदरक, दो हरी मिर्ची बारीक काट ली, आधी कटोरी हरी मटर और थोड़ा हरा धनिया और एक गाजर को हमने बारीक काट लिया है। तो अब बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है और उसमें डाल दिया है एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल को हम बहुत ही अच्छे से गर्म होने देंगे। तो तेल हमारा आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है, धुआँ आने लगा है उसमें। तब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा हमारा चटकने लगा है, तब हम डालेंगे इसमें प्याज। तो हमने बारीक प्याज काट के रखा था उसको डाल दिया है। इसको थोड़ा सा हम भून लेंगे। इसके बाद हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्ची और अदरक। तीन से चार मिनट तक इन्हें भूनने के बाद हम इसमें मटर और गाजर को भी डाल देंगे। तो हमने गाजर को डाल दिया है, साथ में हम मटर को भी डाल देते हैं। और इन्हें डालने के बाद हमें फिर से एक से दो मिनट तक इन्हें भून लेना है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल देते हैं। तो मैं एक छोटा चम्मच इसमें नमक डाल रही हूँ। और इसी के साथ ही मैंने इसमें किचन किंग मसाला आधा छोटा चम्मच और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया था, जिसकी वीडियो शूट नहीं हो पाई है तो आप उन्हें डाल दीजिएगा। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो जिस कटोरी से हमने अपनी सेवई डाली थी दो कटोरी, उसी कटोरी से हम इसमें चार कटोरी पानी डाल रहे हैं। दोस्तों, आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप किसी भी बर्तन को नाप में ले सकते हैं। तो मैंने कटोरी ली थी घर की, आप चाहे तो ग्लास, कप कुछ भी ले सकते हैं। और पानी उसी कटोरी या ग्लास से या कप से डबल डालना है। तो जितना आप सेवई डालोगे, एक कटोरी डालोगे तो दो कटोरी पानी, और दो कटोरी अगर सेवई डालोगे तो चार कटोरी पानी डालना है, तभी आपकी सेवई अच्छी बन के तैयार होगी। तो ये पक चुका था हमारा मटर, तो इसलिए हमने इसमें डाल दिया है सेवई को। और अब इसे ढक करके धीमी आंच में हम पकने देंगे। जब हमने पानी डाला था तो हमने गैस के फ्लेम को मीडियम रखा था। अब हमने गैस के फ्लेम को मीडियम लो कर दिया है और मीडियम लो गैस पे ही हम इसे पकाएंगे, बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। तो आप देख सकते हैं धीरे-धीरे ये हमारा सेवई पानी को सोख रहा है।
हमने फिर से इसे चला दिया है। थोड़ा सा पानी इसमें और बचा है और ये लगभग पकने वाला भी है। इसे दबा करके चेक भी कर लेंगे कि हमारी सेवई पकी है या नहीं। तो ये लगभग पक चुकी है। थोड़ा सा जो पानी है उसे भी हम ढक करके सुखा लेंगे और इस समय गैस को बिल्कुल धीमा कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारी सेवई का नाश्ता बन चुका है, बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो हमने गैस को बंद कर दिया और ऊपर से डाल दिया है हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे दो मिनट तक हम इसी तरह से ढक करके छोड़ देंगे। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं ये हमारा नाश्ता बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो चलिए गर्मा गर्म इसे सर्व करते हैं खाने के लिए। दोस्तों, आप इसे कभी भी छोटी मोटी भूख के लिए बना सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों, ये हमारा गर्मा गर्म सेवई का नाश्ता बनके तैयार है खाने के लिए। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी करें, साथ में बेल बटन को भी दबाएँ ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।